भारत उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वतंत्र हुआ था और इस बात को पचहत्तर साल होने को आया। 1950 26 जनवरी को हमारा संविधान लागू हुआ था और आज इस साल हम 72 Republic Day मनाएँगे। तो आप सबको Happy Republic Day मेरी तरफ से। तब से अब तक काफ़ी एडवेंचरस जर्नी रही है भारत की। कई लोगों ने सोचा था ये देश टिकेगा नहीं, इतनी डाइवर्सिटी है डाइवर्सिटी है इसमें कि ये रह नहीं पाएगा। लेकिन हमने सबको गलत साबित किया और कई बुलंदियों को छुआ। लेकिन अब हमें अपने फ्यूचर की देखनी है। अब भारत को टाइम आ गया है कि अब हम दोबारा से सुपर पावर बने, जो पहले हम थे, लेकिन पिछले हज़ार साल में कहीं हम खो गए। भारत को 200 साल से वो रिकग्निशन नहीं मिली है जिसका वो हकदार है। कई कंट्रीज़ में हमारे कल्चर को इन्फीरियर माना जाता है और मजाक भी उड़ाया जाता है। इवन हमारे देश में कई ऐसे यूथ हैं या लोग हैं जो हमारे कल्चर को उतनी वैल्यू नहीं देते हैं। हमारा जो यूथ है वो हमारी सबसे बड़ी पावर है। अगर हम 2021 के डेटा से चलें तो इस साल इंडिया में 52 यूनिकॉर्न स्टार्टअप्स, मतलब जो स्टार्टअप जिनकी वैल्यूएशन वन बिलियन डॉलर से ऊपर रही है, वो निकले और ये पूरे वर्ल्ड के में थर्ड नंबर पे आता है आफ्टर यूएसए एंड चाइना। लेकिन अभी भी कुछ लोग इंडिया को इन्फीरियर समझते हैं। अगर हम सपनों की भारत की बात करें तो लोगों के अलग अलग व्यूज़ हो सकते हैं। कुछ के हिसाब से अगर सपनों का भारत होगा जिसमें क्राइम रेट ज़ीरो होगा, सबके पास घर होगा, सब कोई भूखा नहीं रहेगा। लेकिन हम एक आइडियल वन में नहीं रहते हैं। रियलिटी में ये सब होगा। यहाँ तक कि ये जो भी सुपर पावर जैसे यूएसए, वहाँ पे भी ये होता है और इंडिया से ज़्यादा रेट पे होता है। लेकिन हम इसको मिनिमाइज़ कर सकते हैं। इसके कई सॉल्यूशन हैं, जैसे हम सबको एजुकेशन पहुँचाएँ, नॉलेज दें और उसका सदुपयोग या सही यूज़ सिखाएँ, तभी वो काम आएगी। क्योंकि नॉलेज तो बहुत लोगों के पास है, लेकिन सब सही यूज़ करना नहीं जानते। तो इसको आपके और मेरे जैसे यूथ ही बदल सकते हैं, क्योंकि हम ही लाएँगे सपनों का भारत। तो इसी के साथ हम सब प्रतिज्ञा करते हैं कि हम अपने सपनों का भारत ज़रूर तैयार करेंगे। जय हिंद, वंदे मातरम।